आजादी के उपरांत देश के पूर्वोत्तर इलाके में उत्पन्न हुए उग्रवाद से निपटने के लिए 11 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को केंद्र सरकार द्वारा AFSPA कानून को लागू किया गया। क्या है AFSPA? AFSPA, armed force special powers act क्या है? यह कहां लागू होता है? किस कंडीशन में लगाया जाता है? कब कब लगाया जा चुका है? इस कानून को कौन लगा सकता है? इन सब के बारे में विस्तार से जानेंगे। यह टॉपिक आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, बने रहिए हमारे साथ पूरे वीडियो में। नमस्कार, मैं Manish Pandey और आप देख रहे हैं saral bharat news. सबसे पहले हम आपसे बात करते हैं कि किन क्षेत्रों में AFSPA कानून लगाया जाता है। AFSPA, इसका उपयोग केवल उन क्षेत्रों में किया जाता है जिनको केंद्र या राज्य सरकार डिस्टर्ब एरिया यानी कि अशांत क्षेत्र घोषित कर देती है। अशांत क्षेत्र यानी कि जहां पर दंगे फसाद ज्यादा हो रहे हों और वहां की जो लोकल पुलिस होती है उसके पकड़ से बाहर हो। ऐसे इलाकों में सुरक्षा बलों के पास बिना वारंट के किसी को भी गिरफ्तार करने की ताकत होती है। कई मामलों में बल प्रयोग भी किया जा सकता है। इस कानून में सशस्त्र बल सशस्त्र बल कानून का उल्लंघन करने वाले व्यक्ति को चेतावनी देने के बाद बल प्रयोग करने और उस पर गोली चलाने की अनुमति देने के लिए भी हकदार है। किंतु किसी भी तरह की कार्रवाई से पहले वहां के नागरिकों, वहां के उपद्रवियों, वहां के उग्रवादियों को चेतावनी देना आवश्यक है। बिना चेतावनी के आप गोली नहीं चला सकते। क्या होता है अशांत या डिस्टर्ब क्षेत्र, जिस क्षेत्र में यह AFSPA कानून लगाया जाता है? इस कानून की धारा तीन के अनुसार किसी भी क्षेत्र को अशांत क्षेत्र AFSPA के तहत घोषित किया जाता है। अलग-अलग धार्मिक, भाषीय, नस्ली, क्षेत्रीय समूहों, जातियों और समुदायों के बीच विवादों के चलते राज्य या केंद्र सरकार किसी भी क्षेत्र को अशांत घोषित कर सकती है। यह सरकार के ऊपर निर्भर करता है कि कब और किस कंडीशन में इस कानून को लागू करना है। विशेष न्यायालय अधिनियम 1976 के मुताबिक एक बार कोई क्षेत्र अशांत यानी डिस्टर्ब घोषित होने पर कम से कम तीन महीने तक वहां पर सुरक्षा बलों की तैनाती रहती है। AFSPA यानी कि AFSPA में सैन्य बलों को दिए गए अधिकार, इस एक्ट के तहत सैन्य बल बिना अरेस्ट वारंट के किसी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार कर सकते हैं तथा विशेष परिसर में प्रवेश करने और तलाशी लेने के भी अधिकारी होते हैं। यानी कि पूर्ण रूप से अधिकार पूरा सशस्त्र बल के हाथ में दे दिया जाता है, वो उस अशांत क्षेत्र में कुछ भी कर सकते हैं।
यदि कोई व्यक्ति अशांति फैलाता है, बार-बार कानून तोड़ता है, तो सेना को उसे मृत्युदंड तक देने का अधिकार इस कानून में बनाया गया है। एक्ट की बड़ी बात यह है कि जब तक केंद्र सरकार मंजूरी ना दे तब तक सुरक्षा बलों के खिलाफ कोई मुकदमा या कानूनी कार्रवाई नहीं हो सकती। यानी कि अगर सशस्त्र बल उपद्रवियों के खिलाफ कोई भी निर्णय लेता है तो सेना के खिलाफ आप कोई भी कानूनी कार्रवाई नहीं कर सकते जब तक केंद्र सरकार ना चाहे। यह कानून चर्चा में क्यों आया? 4-5 दिसंबर 2021 को नागालैंड के मोन जिले में हुई हिंसा के बाद राज्य से AFSPA की वापसी की मांग आने लगी। नागालैंड के मुख्यमंत्री ने भी राज्य से AFSPA को वापस लेने की मांग की थी। नागालैंड सरकार ने इस संबंध में केंद्रीय गृह मंत्री के साथ बातचीत भी की है। नागालैंड सरकार के जारी किए गए बयान के मुताबिक गृह मंत्री अमित शाह ने 23 दिसंबर को नागालैंड में मौजूदा परिदृश्य पर चर्चा करने के लिए एक बैठक की थी। बैठक में नागालैंड के मुख्यमंत्री, असम के सीएम सहित अन्य कई मंत्रियों ने इसमें भाग भी लिया था। अब AFSPA को नागालैंड से हटाने पर विचार करने के लिए 5 सदस्य समिति बनाई गई है। इसकी अध्यक्षता गृह मंत्रालय के सचिव स्तर के अफसर विवेक जोशी करेंगे। गृह मंत्रालय के मुताबिक इस समिति में नागालैंड के मुख्य सचिव और डीजीपी सदस्य होंगे। इसमें असम राइफल्स के आईजी उत्तरी और सीआरपीएफ के एक प्रतिनिधि सदस्य भी होंगे, यानी कि सेना के जो प्रतिनिधि हैं उनको भी इस बैठक में शामिल किया जाएगा। ये समिति 45 दिन में अपनी रिपोर्ट देगी। अब हम बात करते हैं कि इस कानून को मुख्य रूप से लागू कौन कर सकता है, किसके अधिकार क्षेत्र में यह कानून आता है। इस अधिनियम को लागू करने का सुझाव राज्य सरकारें दे सकती हैं। किसको देंगी? केंद्र सरकार को। किंतु इन पर संज्ञान लेने और न लेने की शक्ति राज्यपाल अथवा केंद्र को दी गई है। मतलब राज्य सरकार सिर्फ सुझाव दे सकती है, इस कानून को लागू नहीं कर सकती। AFSPA कानून की ऐतिहासिकता क्या है? भारत में सबसे पहले अंग्रेज सरकार ने भारत छोड़ो आंदोलन को कुचलने के लिए 1942 में AFSPA को एक अध्यादेश के जरिए लागू किया था। आजादी के बाद साल 1947 में तत्कालिक अशांत स्थितियों से निपटने के लिए इसी अध्यादेश के प्रावधानों के मुताबिक चार अलग-अलग अध्यादेश लाए गए थे। AFSPA सशस्त्र बल विशेषाधिकार अधिनियम भारतीय संसद द्वारा सितंबर 1958 को पारित किया गया था। तीन माह के उपरांत दिसंबर 1958 में इसको कानूनी जामा पहना दिया गया। मणिपुर और असम। मणिपुर और असम में सर्वप्रथम 1958 में ही इसे लागू कर दिया गया।
मणिपुर और असम में उग्रवादियों का ज़्यादा वहाँ पे असर है, इसलिए सर्वप्रथम कानून उन्नीस सौ अट्ठावन में मणिपुर और असम में AFSPA लगाया गया। वर्तमान में यह कानून जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त असम, नागालैंड, मणिपुर, इम्फाल के सात विधानसभा क्षेत्रों को छोड़कर और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में लागू है। तीन राज्यों त्रिपुरा, मिजोरम और मेघालय में फिलहाल वहां से इस कानून को अभी हटा दिया गया है। हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के नौ में से तीन जिलों से विवादित AFSPA कानून आंशिक रूप से हटा लिया गया है, यानी कि आंशिक रूप का मतलब कि वहां से सशस्त्र बलों को कुछ मात्रा में कम कर दिया गया है। हालांकि यह कानून म्यांमार से सटे इलाकों में लागू रहेगा। राज्य में कानून लागू होने के बत्तीस साल बाद यह कदम उठाया गया। पिछले साल मार्च में AFSPA कानून को मेघालय से पूरी तरह से हटा दिया गया था। अब हम बात करते हैं कि इस कानून का निष्कर्ष क्या निकलता है। निष्कर्ष यह निकलता है कि आतंकवाद प्रभावित क्षेत्रों में AFSPA बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन विचारणीय यह भी है कि अशांत क्षेत्रों में दशकों से लागू होने के बावजूद यह अपने लक्ष्यों को पूरी तरह से प्राप्त नहीं कर सका है। ऐसे में संतुलन और साम्य स्थापित करने के लिए मानवाधिकारों के उल्लंघन की घटनाओं को देखते हुए इसकी जांच तो की ही जा सकती है। फिर मिलेंगे आपसे एक ऐसे ही गंभीर विषय और जानकारी भरे विषय को लेकर, जिससे हम आपका कुछ जनरल नॉलेज भी बढ़ा सकें। और सबसे महत्वपूर्ण यह है कि यह सारे हमारे लेख सरल भारत पत्रिका में प्रकाशित हो चुके हैं। आप हमारे सरल भारत के Facebook पेज पर जाकर पत्रिका का डिजिटल पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें यह लेख आप बिल्कुल फ्री में पढ़ सकते हैं। फिर मैं Manish Pandey आपसे मिलूंगा एक ऐसे ही नए विषय को लेकर। तब तक दीजिए मुझे इजाजत। नमस्कार।